तो चलिए आज बनाते हैं घर पर ही एकदम परफेक्ट पानी पूरी की पूरी, वो भी आटा और सूजी से। तो जिनको भी लगता है कि घर पे परफेक्ट नहीं बनाई जा सकती है, सबसे पहले इस वीडियो को पूरा देखें। और ये वीडियो बिल्कुल भी फेक नहीं है, इसमें मैंने अपने सारे ट्रायल दिखाए हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि कितनी पूरीज हम फ्राई करते हैं तो कितनी परफेक्ट बनती है। और ऐसा नहीं है आपकी सारी पूरीज परफेक्ट भी बन सकती है अगर हम उन्हें अच्छे से बेलते हैं तो, क्योंकि जब पूरी को हम इवन प्रेशर से नहीं बेलते हैं तो वो फूलते वक्त फट जाती है। और बहुत सी बार हम क्या करते हैं कि आटा को ड्राई कर देते हैं तो ड्राई आटा होने की वजह से भी वो पूरी नहीं फूल पाती है। तो इस वीडियो में हम ऐसे ही बहुत सारे टिप्स देखेंगे जिससे हम घर पर ही एकदम परफेक्ट पानी पूरी बना पाएँगे। साथ ही साथ हम यहाँ पर देखेंगे कच्ची कैरी का एकदम खट्टा पानी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अगर मैं परफेक्ट पानी पूरी घर पर बना सकती हूँ तो फिर डेफिनेटली आप भी बना सकते हैं। तो बहुत ही ईजी रेसिपी है, एकदम क्रिस्पी, एकदम फूली फूली और एकदम गोल बनेगी। तो क्या करना है, सबसे पहले हमें आधा कप लेना है आटा। आधा कप ही यहाँ पर मैं सूजी ले रही हूँ। थोड़ा सा नमक डालेंगी। तो चुटकी भर यहाँ पर हम सोडा डालेंगे। अच्छे से इनको मिक्स कर लेंगे। हमें इसमें कोई तेल वगैरह नहीं डालना है। अच्छे से मिक्स करके बस थोड़ा गुनगुने पानी के साथ हमें इसका आटा तैयार करना है। क्योंकि हम इसमें सूजी मिला रहे हैं तो आटा हमारा थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए। एकदम हम उसको रोटी के जैसा भी नहीं रखेंगे, रोटी से भी हमें थोड़ा सॉफ्ट रखना है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, ताकि जब हम उसे रेस्ट पर रखें तो उसके बाद वो अपने आप जब सूजी पानी सोख करेगी तो वो नॉर्मल हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सॉफ्ट ही डो लगाया है। अब इसे लगभग 20 से 25 मिनट के रेस्ट पे रख देंगे। अच्छे से ढक कर रखें, अगर आप कपड़े से नहीं तो एक कंटेनर में पैक कर दें ताकि हवा ना लगे। तो चलिए अब एकदम खट्टा और तीखा पानी बना लेते हैं। तो हम वो कच्ची कैरी से बनाने वाले हैं। बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनता है। आप टेस्ट करेंगे तो आपको लगेगा कि जैसे आप बाहर ही पानी पूरी खा रहे हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने आधी कच्ची कैरी ली है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो पूरी भी ले सकते हैं। लगभग यहाँ पर मैंने तीन से चार ग्लास के लिए ये आधी कैरी ली है। इस तरीके से हम इसे कट कर लेंगे। अब इसे हम डाल देंगे ग्राइंडर में। तो साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे धनिया और पुदीना। एक हरी मिर्च डाल रही हूँ और लगभग आधा इंच का टुकड़ा मैंने अदरक का डाला है। थोड़ा सा पानी डालकर इसका एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। अब लगभग यहाँ पर मैंने चार गिलास पानी लिया है। अगर आपको एकदम ठंडा चाहिए तो आप चिल्ड पानी लें या फिर उसमें आइस भी डाल सकते हैं। अब हमने जो पेस्ट बनाया है उसको डाल देंगे। बस अब हमें इसमें डालना है नमक, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। काला नमक डालेंगे लगभग वन टीस्पून, चाट मसाला डालेंगे वन टीस्पून और वन टीस्पून ही यहाँ पर मैं डालूँगी पानी पूरी का मसाला। थोड़ी सी हींग डालेंगे और थोड़ा सा यहाँ पर क्रश किया हुआ रोस्टेड जीरा डालेंगे। जीरे को मैंने थोड़ा सा भून लिया था, उससे बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर पानी पूरी में आता है। लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगी।
तो इस तरीके से यहाँ पर हमारा पानी एकदम बन के तैयार हो जाएगा, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग टेस्ट आता है। थोड़ी सी इसमें बूंदी और धनिया डाल देंगे। तो हमारा एकदम इजी, एकदम क्विक और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पानी पूरी का पानी तैयार हो चुका है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और कमेंट करके मुझे बताना कि आपको ये कैसी लगी। तो चलिए अब हम पूरी बनाते हैं। तो आटे को रेस्ट पे रखने के लिए आप इसे किसी कंटेनर में ही पैक करें, क्योंकि मैंने यहाँ पर कपड़े से ढका तो मुझे हल्का सा ये ड्राई लगा। तो आप हाथ पर हल्का सा पानी लगाकर सही कर सकते हैं अगर लगे आपको कि थोड़ा सा आटा ड्राई हो गया है। तो इस तरीके से इसकी हम छोटे-छोटे पेड़े बना लेंगे और थोड़ा पतला बेलेंगे। अगर आप इसे मोटा बेलेंगे तो इसकी दोनों साइड्स भी मोटी हो सकती है। तो आप देख सकते हैं थिकनेस मैंने इसे थोड़ा पतला रखा है। अगर आप एक साथ सारी पूरी बेल रहे हैं तो इस तरीके से उन्हें कपड़े में ढक कर रख दें। और अगर आप इंस्टेंट निकालते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एकदम गर्मा-गर्म तेल में पहले फ्राई करना है और फिर उसके बाद उसे थोड़ा सा कम टेम्परेचर पे रखकर हमें पूरी को क्रिस्पी करना है। तो जैसे ही हमारी पूरी फूल जाती है उसके बाद हम टेम्परेचर कम कर देंगे। तो ऐसा नहीं है कि आप सारी पूरी बनाते हैं तो 100% वो परफेक्ट ही बने। आप कोई सी भी रेसिपी फॉलो करेंगे तब भी आपकी 100% पूरी परफेक्ट नहीं बनेगी। उसमें से एक या दो या कुछ परसेंटेज पूरी का ऐसा रहेगा जो नहीं फूलेगा। तो इसमें हमारे जो हम डो रेडी करते हैं उसका कोई इशू नहीं है। कभी-कभी हम पूरी बेलते हैं तो उसमें प्रेशर का भी होता है कि हमने अगर उसको अच्छे से नहीं बेला है तो फिर वो अच्छे से फूलेगी भी नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी पूरी बनकर तैयार होती है। आप रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर दूंगी। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने आप इस वीडियो में सारे जितने भी बैच मैंने पूरी इसके फ्राई किए थे वो सब मैंने बिना एडिट किए लगा दिए हैं, तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी एकदम परफेक्ट पूरी बनकर तैयार हो चुकी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching the video. Enjoy.